तेलंगाना को लेकर बीते दिनों ही कांग्रेस के लिए एक बहुत बड़ी गुड न्यूज़ आ गई, जिसके मुताबिक तेलंगाना में कांग्रेस की सरकार बनने के पूरे समीकरण नजर आ रहे थे। और ये जो समीकरण है ये एक सर्वे में नजर आए, उस सर्वे के नतीजे में दिखाई दिए थे दोस्तों, जो लोकपाल ने जारी किया, लोकपोल ने जारी किया था, माफ कीजिएगा, लोकपोल ने ये सर्वे जारी किया था। लेकिन अब उन चैनलों की भविष्यवाणी आने भी शुरू हो गई है जो बीजेपी का गुणगान गाना नहीं थकते थे। जी हाँ, एबीपी का सी वोटर सर्वे सामने आया है जिसने कांग्रेस को गुड न्यूज दी है दोस्तों। कर्नाटक के बाद तेलंगाना भी कांग्रेस जीत रही है। सर्वे क्या कहता है, उसके आंकड़े क्या कहते हैं, आपको इस खबर में बताएंगे। आखिर तक इस वीडियो को जरूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं देशनीति।
देशनीति, केवल सच्ची और पक्की खबरें।
दोस्तों, एक तरफ भारतीय जनता पार्टी के लिए दक्षिण से सिर्फ और सिर्फ चौंकाने वाली, साथ ही झटका देने वाली खबरें सामने आ रही है, तो वहीं दूसरी तरफ दक्षिण से कांग्रेस के लिए एक के बाद एक फिर से बेहतरीन खबर निकलकर सामने आ रही है। दोस्तों, दक्षिण में भारतीय जनता पार्टी का सफाया हो रहा है लगातार, ऐसा लग रहा है दोस्तों। इससे पहले कई खबरें मैं आपको बता चुकी हूँ। कांग्रेस की बात की जाए तो कांग्रेस को एक बार फिर से दक्षिण के राज्य में खुशखबरी मिली है, वो पैर पसारती नजर आ रही है। एबीपी का सी वोटर सर्वे सामने आया है जिसके मुताबिक तेलंगाना में कांग्रेस बीआरएस को पछाड़ सकती है, यानी केसीआर को तगड़ा झटका लग सकता है दोस्तों, जबकि इसी तेलंगाना में कांग्रेस की वापसी हो सकती है। दोस्तों, तेलंगाना में कुल 119 सीटें हैं। इन सीटों की अगर बात की जाएगी तो इन सीटों में से जहां एक तरफ केसीआर को 45 से 55 सीटें मिलने के आसार है, तो वहीं दूसरी तरफ बात की जाए कांग्रेस की तो कांग्रेस बीआरएस को पटकनी देते हुए 48 से 60 सीटें अपने खाते में ला सकती है। वहीं जितनी सीटें राज्य में अन्य पार्टियों के खाते में जा रही है उतनी ही सीटें भाजपा को मिल सकती हैं। आंकड़ा है 5 से 11 सीटों का, यानी आप ये समझ लीजिए कि इतनी ही सीटें भाजपा को मिल सकती है। सबसे बड़ी बात यह है कि asaduddin owaisi जो rahul gandhi को हैदराबाद से चुनाव लड़ने की चुनौती दे चुके हैं, उनकी पार्टी की सीटें भी अन्य पार्टियों की सीटों में ही शामिल है। यानी आप समझ लीजिए मोटा मोटी तौर पर 3 से 4 सीट उन। वहीं दोस्तों अगर बात की जाए वोट प्रतिशत की तो कांग्रेस वोट प्रतिशत में भी सबसे आगे है। आ, आंकड़ों की बात की जाए तो 39% वोट कांग्रेस के खाते में जा सकते हैं। बीआरएस के खाते में 1% कम 38% वोट जा सकते हैं। बीजेपी को 16% और अन्य के खाते में 7% वोट जो है जा सकते हैं। 30 नवंबर को तेलंगाना में वोटिंग होने वाली है और 30 दिसंबर को तेलंगाना में काउंटिंग होगी, चुनाव आयोग ने ऐलान कर दिया था।
अगर ये सर्वे सच साबित होता है तो बीआरएस के लिए एक बड़ा झटका है, क्योंकि 2018 के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस को बीआरएस ने झटका दिया था, मगर अब कांग्रेस उसे मुंह की खाने पर मजबूर कर सकती है दोस्तों। वहीं सबसे ज्यादा जरूरी बात यह है कि देश की सत्ता में बैठी बीजेपी, जिन्हें कांग्रेस रेस में ही नहीं दिखाई देती थी किसी वक्त में, अब बीजेपी कांग्रेस से टक्कर लेने में तो क्या, इस पूरी चुनावी रेस में बहुत पिछड़ गई है। आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूंगी कि ये जो सर्वे है ये इसलिए भी इतना काबिले गौर है क्योंकि पहला सर्वे सामने नहीं आया तेलंगाना को लेकर। इससे पहले लोकपोल नाम की एजेंसी ने भी सर्वे किया था जिसमें साठ हजार लोगों से उनकी राय ली गई थी और उस राय की अगर बात की जाए दोस्तों तो कांग्रेस की जीत होती हुई उस राय में नजर आ रही है। इस सर्वे में बीआरएस को 45 से इक्यावन, आईएनसी को इकसठ से सड़सठ, एआईएमआईएम को तकरीबन आठ सीट, बीजेपी को दो से तीन सीट और अन्य के खाते में जीरो से एक सीटें जाती हुई नजर आ रही है। दस अगस्त से तीस सितंबर तक ये सर्वे जो है किया गया था। तो जाहिर है तेलंगाना दक्षिण की दृष्टि से एक बहुत महत्वपूर्ण राज्य है जिस पर हर कोई अपना शासन चलाना चाह रहा है दोस्तों। वहां इस वक्त वर्तमान में भारतीय राष्ट्रीय समिति की आ, आ, सरकार है, यानी बीआरएस की सरकार है। और जाहिर है कई लोग हो सकता है कि इस बात से इत्तेफाक भी रखें, कई लोग जो तेलंगाना में रह रहे हैं वो बीआरएस को सपोर्ट कर सकते हैं क्योंकि वहाँ की पहली बात तो स्थानीय पार्टी है। केसीआर की तरफ से अभी तक इस पर कोई बयान सामने तो नहीं आया है, लेकिन जिस तरीके की स्थिति नजर आ रही है दोस्तों राज्य में, वो वाकई में चौंकाने वाली है। अब सबसे ज्यादा जरूरी बात यहाँ पर आप ये देखिए कि बीआरएस को तो चलिए कांग्रेस पटकनी दे ही रही है, कांग्रेस ने तेलंगाना से बीजेपी को साइडलाइन कर दिया। कहीं ना कहीं बीजेपी का आप, आप एक बात को सोचिए कि दूसरे राज्यों में जहां भारतीय जनता पार्टी कई कई सीटें लाने के लिए जानी जाती है, गुजरात का ही एक उदाहरण देख लीजिए, बहुमत की बहुमत का रिकॉर्ड तोड़ा था बीजेपी ने, वही बीजेपी दक्षिण के एक भी राज्य में पैर नहीं पसार पा रही है। एक भी राज्य मतलब एक भी राज्य दोस्तों। आप कर्नाटक की बात कर लीजिए, कर्नाटक में बीजेपी की सरकार थी, कांग्रेस ने उखाड़ कर फेंक डाली और कांग्रेस की सरकार कर्नाटक में बनी। उसके बाद धीरे धीरे करके बाकी के राज्यों में गठबंधन जो है वो टूट रहे हैं। आंध्र प्रदेश के हाल ही की खबर सामने आई थी, उससे पहले तमिलनाडु की खबर सामने आ चुकी है जहां गठबंधन टूटा, और अब तेलंगाना से झटका मिलता हुआ नजर आ रहा है बीजेपी को। तो बीजेपी को बहुत बड़ा झटका है दक्षिण से। बात की जाए बीआरएस की, तो बीआरएस को कांग्रेस या rahul gandhi बीजेपी की बी टीम बता चुके हैं।
एआईएमआईएम को भी बीजेपी की बी टीम बताया जाता रहा है, अभी तक बताया जाता रहा है। अब समझिए कि जिन्होंने चुनौती दी rahul gandhi को, उनके खाते में कितनी इक्की दुक्की सीट आ रही है और बीजेपी के खाते में भी उतनी ही सीटें हैं, बीआरएस का सफाया हो सकता है। तो कुल मिलाकर तेलंगाना में कांग्रेस का जादू चल सकता है दोस्तों। और ये भी आप कहेंगे तो एक फैक्टर है rahul gandhi की रैलियों के पीछे। rahul gandhi ने दो रैलियां की बीते कुछ दिनों में, और ये जो रैली थी इसमें लोगों की संख्या जिस कदर वहां सैलाब जिस कदर उमड़ा था, उसके बाद से अंदाजा लगाया जाना शुरू हो गया था कि शायद तेलंगाना में भी कांग्रेस का जादू चल सकता है। और सर्वे सामने है आपके, नतीजे आपके सामने हैं। कांग्रेस का तो जादू चला ही, rahul gandhi का भी जादू चल गया है। rahul gandhi ने चुनौती देते हुए, कहीं ना कहीं चैलेंज देते हुए ये कहा था कि अगले 100 दिन के अंदर अंदर तेलंगाना से बीआरएस की सरकार हटेगी। और आप सर्वे के नतीजे देख रहे हैं दोस्तों, क्या उनकी भविष्यवाणी सच हो गई है? इसलिए ये सवाल मैंने शुरुआत में पूछा था। एक बार फिर से पूछ रही हूं, क्या वाकई में rahul gandhi की भविष्यवाणी सच हो गई है और क्या जो सर्वे सामने आया है वो सच साबित हो सकता है? दोस्तों आपकी राय क्या है कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।